Thank you so much for watching AMTVPro. My name is Tilak. तो आज की वीडियो में मेरे पास है WiFi router tenda की तरफ से आने वाला है AC1200, जिसका मॉडल नंबर है ए टेन। तो ये ड्यूअल बैंड router है, तो ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे भी चलता है और 5 गीगाहर्ट्ज़ पे भी, और 5G connectivity के साथ है। और जो मैं अभी तीन सालों से यूज़ कर रहा हूँ वो इसका छोटा भाई है एन थ्री हंड्रेड, जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ, पर ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे चलता है और रेंज भी थोड़ी इसकी लिमिटेड है। तो अभी मेरे को थोड़ी सी रेंज को भी एक्सपेंड करना था और साथ में कुछ मेरे डिवाइस हैं जो मैंने अपग्रेड करे हैं फाइव गीगाहर्ट्ज़ पर, तो मेरे को उसमें अच्छी इंटरनेट connectivity चाहिए। और जो मेरी टीवी में जो लाइव गेमिंग का एक्सपीरियंस को भी मैं थोड़ा सा बेहतर करना चाह रहा था, तो मैंने इस पर अपग्रेड कर रहा हूँ। तो आज करते हैं इसकी unboxing और देखते हैं बॉक्स में क्या-क्या कंटेंट आपको देखने को मिलेंगे और कैसा इसका परफॉर्मेंस है। तो वीडियो होने वाली काफ़ी इंटरेस्टिंग, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर तो बनता है, और इसी तरह के Tech रिलेटेड कंटेंट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो आगे हम अपने सेटअप पर, और आप देख सकते हैं मेरे पास है tenda का AC1200। ये एक ड्यूअल बैंड router है और इसका मॉडल नंबर ac10 है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको डिजाइन देखने को मिलेगा। गेमिंग फोर के स्ट्रीम आप इसके अंदर बिल्कुल इजीली कर पाएंगे। और ये कुछ फीचर इसके अंदर यहाँ पर मेंशन है, आप देख सकते हैं फाइव जी सपोर्ट है और इसके अलावा काफ़ी सारे फीचर इसके अंदर अवेलेबल है। कवरेज भी इसका काफ़ी बेहतर रहने वाला है। और प्राइसिंग की अगर हम बात कर लें, थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ इसको, सो आप देख सकते हैं 4999 इसका प्राइसिंग यहाँ पर मेंशन है, पर अमेजोन फ्लिपकार्ट पे अंडर 2000 आपको इजीली ये मिल जाएगा। तो आज करेंगे इसकी unboxing और देखते हैं कि बॉक्स में क्या-क्या कंटेंट आपको मिलने वाला है, साथ में इसकी परफॉर्मेंस भी मैं दिखाऊंगा। पर जो सेटअप का वीडियो है वो सेपरेटली आएगा मेरे चैनल पे, तो आप जो है आ, इस वीडियो के बाद इसका सेटअप का वीडियो भी चैनल पे चेक कर सकते हैं। तो जल्दी से कर लेते हैं इसकी unboxing और देख लेते हैं क्या-क्या कंटेंट इसके अंदर मिलने वाला है। कुछ इस तरह की पैकेजिंग आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले आप देख सकते हैं एक छोटी सी लैन केबल यहाँ पर दे रखी है और उसके अलावा आपको चार्जर यहाँ पर देखने को मिल रहा है और कुछ इस तरह से ये चार्जर अवेलेबल है। और फिर उसके बाद आता है मेन प्रोडक्ट, और नीचे आप देख सकते हैं यूज़र मैनुअल और जो है वारंटी कार्ड इसके अंदर दे रखा है। थ्री ईयर की इसके अंदर वारंटी अवेलेबल है। तो कुछ इस तरह का ये आप देख सकते हैं चार एंटीना इसके अंदर अवेलेबल हैं, तो रेंज इसकी काफ़ी बेहतर रहने वाली है। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों पे ये चलता है, 5G connectivity देता है। स्पीड इसके अंदर 1000 एमबीपीएस से ऊपर की आप ले सकते हैं, पर मेरे पास जो प्लान है वो 100 एमबीपीएस का है, तो मैक्सिमम मैं 100 एमबीपीएस इससे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। पीछे पोर्ट में लैन और वैन केबल पोर्ट दोनों अवेलेबल है, साथ में चार्जिंग पोर्ट है। आगे की तरफ इंडिकेटर यहाँ पे दे रखे हैं, जिसमें वैन का इंडिकेटर है, लैन का इंडिकेटर है और जो है पावर ऑन का इंडिकेटर है। तो कुछ इस तरह ओवरऑल ये होने वाला है। प्लास्टिक में है और प्रोडक्ट की क्वालिटी काफ़ी ठीक ठाक है। tenda का पहले से ही मैं दूसरा प्रोडक्ट यूज़ कर रहा हूँ तीन सालों से, आप देख सकते हैं ये मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो अब मैंने इसको अपग्रेड करके इसमें कन्वर्ट कर दिया है। अब मैंने कर लिया इसे अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट। जो ब्लू वाली वायर है ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर की है और उसका पावर वायर है और लैन केबल मेरे लैपटॉप के साथ कनेक्टेड है। तो सेटअप मैं कर चुका हूँ, तो जल्दी से इसकी स्पीड चेक करा देता हूँ। सेटअप का सेपरेट वीडियो है वो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप चेकआउट उसे कर सकते हैं। अभी अब मैं इसकी स्पीड एक बार चेक करा देता हूँ। तो मैं जो स्पीड डॉट नेट वेबसाइट खोल लेता हूँ जिसके थ्रू हम स्पीड चेक कर सकते हैं। और आप कुछ इस तरह का इंटरफेस है, गो पे मैंने क्लिक कर दिया और आप देख सकते हैं मेरे पे हंड्रेड एमबीपीएस का प्लान है मैक्सिमम, तो मैक्सिमम स्पीड हंड्रेड एमबीपीएस ही आ सकती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अस्सी, एटी फाइव, एटी सिक्स पे जा चुका है। तो एटी सिक्स पॉइंट सेवन नाइन मतलब नाइन्टी के करीब मेरी डाउनलोडिंग स्पीड है और अपलोडिंग स्पीड मेरी नाइन्टी थ्री के कारण है। तो मैक्सिमम आउटपुट ये मुझे दे रहा है।